Hello everyone, welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी वर्कशीट नंबर 14। वर्कशीट नंबर 14 में हमने क्या पढ़ना है, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट। तो सबसे पहले एक टर्म जो लिखी हुई है स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब क्या होता है? स्क्वायर का मतलब होता है बेटा पावर टू, और पावर टू का मतलब क्या होता है, उसी नंबर की उसी नंबर से मल्टीप्लाई। अगर मैं बात करूं वन की पावर टू तो उसका मतलब क्या है, वन इंटू वन यानी कि वन। अगर मैं कर रही हूँ टू की पावर टू तो कितना आ जाएगा, टू इंटू टू यानी कि फोर। थ्री की पावर टू यानी कि थ्री इंटू थ्री यानी कि नाइन। फोर की पावर टू यानी कि फोर इंटू फोर यानी कि सिक्सटीन। फाइव की power two, five into five twenty five. Six की power two, six into six thirty six. Seven की power two, seven into seven forty nine. Eight की power two, eight into eight sixty four. Nine की power two, nine into nine eighty one. Ten की power two, ten into ten it means hundred. आप ध्यान से देखना बेटा, स्क्वायर का मतलब क्या है, पावर टू। दूसरी टर्म क्या है, स्क्वायर रूट। स्क्वायर रूट का मतलब क्या है, पावर वन बाई टू। इसको लिखते ऐसे हैं और इसका मतलब होता है पावर वन बाई टू। इसका मतलब होता क्या है बेटा, पावर वन बाई टू। क्या मतलब होता है इसका, पावर वन बाई टू। और वन बाई टू अब निकालना कैसे, अब ध्यान से देखो बेटा, अगर आप इसके अंदर राइट से लेफ्ट गए तो स्क्वायर आया, यानी कि यहाँ से यहाँ गए तो ये नंबर आया आपका स्क्वायर। अगर तो क्या बना स्क्वायर, अगर लेफ्ट से राइट आए तो क्या बनेगा, स्क्वायर रूट। क्या बनेगा, स्क्वायर रूट। वो कैसे, ध्यान से देखना बेटा, इसका स्क्वायर रूट निकालना है वन का, इसका स्क्वायर रूट निकालूंगी तो यहाँ यहाँ जाओ इसके बेस पे, बेस पे, पावर पे मत जाओ, बेस पे, तो आ गया वन, तो यानी कि वन का स्क्वायर रूट आ गया वन। फिर देखो मैंने क्या बोला, लेफ्ट से राइट, इससे यहाँ गए, फोर का स्क्वायर रूट कितना हो गया, यहाँ से कहाँ गए, यहाँ, तो कितना आ गया टू। ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ आए, इससे यहाँ आए, तो नाइन की पावर, नाइन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा थ्री। ऐसे ही सिक्सटीन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा फोर, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा फाइव, थर्टी सिक्स का कितना हो जाएगा सिक्स, फोर्टी नाइन का सेवन, सिक्सटी फोर का एट, एटी वन का नाइन, हंड्रेड का टेन। एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है बेटा, अब आ गया एक word perfect square. Perfect square का मतलब क्या होता है, एक ऐसा नंबर जिसका स्क्वायर रूट पॉसिबल है, सिर्फ वो बनेगा परफेक्ट स्क्वायर, अदरवाइज नहीं बनेगा। ठीक है, आप ध्यान से देखो, परफेक्ट स्क्वायर का मतलब क्या है, जिसका स्क्वायर रूट पॉसिबल है। मैंने क्या बताया, जिसका स्क्वायर रूट पॉसिबल है। अब जो स्क्वायर रूट पॉसिबल है वो सिर्फ इन्हीं नंबर का, अगर मैं वन से हंड्रेड तक बात करूं तो सिर्फ ये ऐसे नंबर हैं जो आपका क्या बना रहे हैं, परफेक्ट स्क्वायर बना रहे हैं।
इनके अलावा कोई भी ऐसा नंबर नहीं होता जो परफेक्ट स्क्वायर बनाएगा, यानी कि इनके बीच में जो नंबर आ रहे हैं टू टू थ्री, इसके बीच में क्या आ गया फाइव सिक्स सेवन एट, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होते। क्या नहीं होते? परफेक्ट स्क्वायर। अब एक चीज आपने यहाँ से ध्यान देनी है बेटा, वन फोर, वन और फोर के बीच में क्या क्या बचा? टू और थ्री। फोर के बाद फाइव भी आपके पास है, सिक्स भी आपके पास है, सेवन नहीं है, एट नहीं है, नाइन आपका है और वन जीरो भी आपका है। अगर किसी नंबर की, ये है आपके odd number of zeros, odd number of zeros का मतलब क्या है? थ्री जीरो हो, फाइव जीरो हो, सेवन जीरो। अगर किसी नंबर की वंस वाले डिजिट ये है ना, जैसे मैंने बोला थ्री फोर टू, तो क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है? आपने क्या देखनी है? वंस वाले डिजिट ये। अगर ये वंस वाले डिजिट ये आ गई तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, आंसर आ जाएगा नो, बिना देखे। ठीक है, तो ध्यान रखना जिनकी पर, जिनकी वंस वाले डिजिट ये होगी वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनाएंगे। अब आ जाते हैं आपके let's try वाले क्वेश्चन पे। वो क्या कह रहा है, फोर्टी से फिफ्टी के बीच में एक ऐसा नंबर बताओ जो कि क्या बना रहा हो, परफेक्ट स्क्वायर। फोर्टी से फिफ्टी के बीच में एक ही नंबर है, वो क्या है, फोर्टी नाइन। तो आंसर क्या आ गया, फोर्टी नाइन। आगे देखो, सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में ऐसा नंबर जो कि परफेक्ट स्क्वायर बना रहा हो, एक ही नंबर है सिक्सटी फोर, तो आंसर क्या आ जाएगा, सिक्सटी फोर। क्लियर? तो बेटा ये थी आपकी worksheet number 14। I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक stay safe and stay healthy.